अब ground reality की मैं बात करूँ ना तो यहाँ मैं दोबारा बोलना चाहूँगा, बहुत सारे एजेंट्स हैं, एजेंसीज हैं एंड बहुत सारी कंपनीज है जो आप बोल रहे हैं कि ठीक है आपको स्टार्टिंग में कोई कंसल्टेंसी फ़ी नहीं देनी, आप बस रजिस्ट्रेशन फीस दे दो, उसके बाद लैंड होने के बाद सब कुछ होगा। बात याद रखना, अगर कोई अभी पैसा नहीं ले रहा है ना तो बाद में डेफिनेटली लेगा। बहुत बार ऐसा हुआ है, मैंने देखा है बच्चे किर्गिस्तान जैसी कंट्रीज चले गए हैं एंड वहाँ लैंड होने के बाद उनसे एडमिनिस्ट्रेटिव चार्जेस में दो हज़ार डॉलर तक ले लिए गए, दो हज़ार ढाई हज़ार डॉलर लिए जा रहे हैं कि ठीक है अब आपको इन डॉक्यूमेंटेशन के लिए इतना पैसा देना है, अब आपको इन मेडिकल के लिए इतना पैसा देना है। तो ये सब बातें आपको याद रखनी है। हिडन चार्जेस हैं वो एजेंट मुंह पे नहीं बताते हैं। अब आ जाते हैं फैक्टर्स या फिर थिंग्स जो आपको कंपेयर करनी चाहिए कहीं भी एडमिशन लेने से पहले। E C F M G, W DOMS, G M C, A M C, N M C, M C I, FAIMER, इन सब के द्वारा किस कंट्री को मान्यता प्राप्त हुई है, किसको नहीं हुई है। फीस और लिविंग एक्सपेंसेस आपको पता होने चाहिए। टीचर टू स्टूडेंट रेशियो कितना है, F M G passing ratio कितना है, हॉस्टल मेस की कंडीशंस कैसी है, क्या इंडियन फूड वहाँ मिलता है कि नहीं मिलता है, टोटल ड्यूरेशन कितनी है, क्योंकि 2021 में नवंबर में जो नोटिस इशू किया था एनएमसी ने, उसके रिगार्डिंग आपको साढ़े चार साल की पढ़ाई और एक साल की इंटर्नशिप करनी है। ट्वेल्व मंथ्स रोटेशनल इंटर्नशिप होनी चाहिए। लोकेशन कितनी, कहाँ है यूनिवर्सिटी की, सेफ्टी कैसे है वुमेन के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, क्लासेस कैसा है, लैब कैसी है, ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी है कि नहीं है, डिस्टेंस ऑफ हॉस्पिटल कितना है या हॉस्टल कितना है यूनिवर्सिटी से, पीजी ऑप्शंस क्या अवेलेबल होंगे हमारे पास, एंड टीचिंग लैंग्वेज क्या है। बहुत सारी जगहों पे लोकल लैंग्वेज में पढ़ाई हो जाती है, तो ये आपको याद रखना है। एक और राइजिंग कंसर्न ये है कि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ जैसे बशकिर यूनिवर्सिटी हो गई, यहाँ पे ओवर एडमिशन हो जाते हैं, समरकांड में ओवर एडमिशन हो जाते हैं। तो ओवर एडमिशन होंगे तो बच्चे बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, टीचर कम हो जाएंगे, तो स्टूडेंट टू टीचर का रेशियो ख़राब हो जाएगा, तो पढ़ाई ढंग से नहीं हो पाएगी। कुछ और चीज़ें that you need to keep in mind. First चीज़ है third party websites. Third party websites आपकी हमेशा स्पॉन्सर्ड होती है एंड हाईली सब्जेक्टिव होती है। हर एक एजेंट या एजेंसी को कहीं से फंडिंग मिल रही होती है, जहां से उसको ज़्यादा प्रॉफिट होता है वो उसको प्रमोट करता है, बोलता है बाकी जगह खराब है। आप जब गूगल में कुछ भी सर्च करते हो ना तो आप देखो वो वेबसाइट क्या है, वो पक्का किसी ना किसी एजेंसी की वेबसाइट होती है जो बोलती है हाँ यहाँ से तो इतना अच्छा इंपैक्ट आए, यही बच्चे को भेजो। दूसरी चीज़, more the number of people between you and college, hidden charges उतने ज़्यादा बढ़ते चले जाएंगे। बहुत बार आपने देखा होगा लोकल एजेंट एजेंसी से बात करी, फिर वो आगे जाके किसी और को रेफर कर देंगे। जितने ज़्यादा लोग आपके और कॉलेज के बीच में होंगे ना, हिडन चार्जेस बढ़ते चले जाएंगे। मेरे साथ खुद फ्रॉड हुआ था, मैं फिलीपींस गया था, वहाँ मेरा 12.5 लाख का लॉस हुआ था। एंड मैं जिस एजेंट एजेंसी के थ्रू गया था ना, उन्होंने कभी भी ट्रुथफुली नहीं बताया। पहली बात तो उन्होंने मुझे बोला कि ठीक है तुम्हारी कंसल्टेंसी फ़ी बहुत कम कर देंगे, एट्टी लाख एट्टी थाउजेंड के आसपास कर देंगे। बहुत बार ये लोग ऐसा करते हैं कि आपको अप फ्रंट कम पैसा बोलेंगे और लैंड होने के बाद ज़्यादा पैसा निकालेंगे आपसे। देखो क्या होता है ना, आपका एक लोकल एजेंट होता है, लोकल एजेंट के बाद आपकी लोकल एजेंसी या ऑफिस आता है, उसके बाद हेड ऑफ लोकल एजेंसी आता है, फिर रीजनल एजेंसी आती है, फिर मेन एजेंसी आती है जो इंडिया की होगी, फिर उसके बाद वो रेफर करेगी आपको मेन कंसल्टेंसी में जो उस कंट्री में होगी।
वहाँ पे कंसल्टेंसी ऑफिस होगा, उस कंसल्टेंसी ऑफिस का कोई हेड होगा और वो हेड जो है डायरेक्ट एडमिशन कराएगा क्योंकि उसका कॉन्ट्रैक्ट होगा वहाँ यूनिवर्सिटी के साथ। तो देख रहे हो आठ से नौ लोग हो गए आपके और यूनिवर्सिटी के बीच में। जितने ज़्यादा लोग आपके और यूनिवर्सिटी के बीच में होंगे उतने ज़्यादा हिडन चार्जेस होंगे, क्योंकि ये फ्री में तो चलेगा नहीं, कोई फ्री में काम नहीं करेगा तो हर कोई पैसा खाएगा, ठीक है। एक वजह ये है कि क्यों मैंने गूगल फॉर्म नीचे रखा है। जब आप वो गूगल फॉर्म भरोगे ना तो मैं आपको एक्चुअली बताऊंगा कि प्रेफरेंस के हिसाब से आपको कहाँ जाना चाहिए। देखो, मैंने आपको पहले ही बोला है, मेरे साथ खुद फ्रॉड हुआ है। मिडिल क्लास फैमिली होने के बाद अगर आपके साथ फाइनेंशियल लॉस हो जाए ना तो उससे ख़राब कुछ नहीं हो सकता है। आप हेल्पलेस हो जाते हैं, आपको समझ नहीं आता है मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है। एजेंट्स बहुत ख़राब होते हैं, मैं बार बार बोल रहा हूँ, वो आपके पीछे पड़ जाएंगे, वो आपके डॉक्यूमेंट्स नहीं देंगे। मैं फिलिपिन छोड़ के आया, मेरे अभी तक डॉक्यूमेंट्स मुझे वापस नहीं मिले। समझ रहे हो कितनी बड़ी बात है। तो जब आप फॉर्म भरोगे ना, वहाँ आपको बहुत सारी चीज़ें दिखेंगी कि आपको पीजी के ऑप्शन ओपन रखने हैं कि नहीं, आपको अपना बजट कितना रखना है, आपका मतलब बहुत सारे NEET का स्कोर कितना है, कब NEET दिया, क्या NEET के लिए प्रिपेयर हो रहे हो या नहीं हो रहे हो, ऐसा। उसके बाद फिर मैं मेरे को पता चल जाएगा ना कि ठीक है इस बच्चे को यूएसएमएलई का ऑप्शन ओपन रखना है, तो फिर मैं उसको उस हिसाब से कंट्री सजेस्ट करूंगा, ऐसा। एक चीज़ और, बहुत सारे बच्चे ना पूछ रहे थे भैया किस एजेंसी के थ्रू जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए। अगर अभी तक तुम्हें नहीं समझ आए तो मैं बता देता हूँ, I don't like agents, I don't like agencies. मैं नहीं चाहता आपके और कॉलेज के बीच में ज़्यादा लोग आएँ। मैं एडमिशन नहीं दिलाता हूँ, मैं एक एजेंट नहीं हूँ, मैं खुद सफ़र कर चुका था। बट मैं आपको डायरेक्ट कर सकता हूँ direct admission process and officers के पास, जो उस कंट्री या उस कॉलेज के ऑफिशियल एजेंट्स होते हैं, ठीक है, ताकि आप ये लोकल एजेंसी वगैरह के फ्रॉड में ना पड़ो। अब गूगल फॉर्म के बारे में मैंने आपको बता दिया, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। MBBS abroad 2024 के इंटरेस्टेड बच्चों के लिए ही है, बाकी को नहीं भरना है, कोई कंपल्शन नहीं है। मैं एजेंट नहीं हूँ, मैं बार बार आपको बोल रहा हूँ, ठीक है। ये बस एक ईजियर तरीका है जिससे आप और मैं कनेक्ट हो सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के पास Instagram नहीं है, बहुत सारे पेरेंट्स बात करना चाहते हैं उनके पास Instagram नहीं है, और मैं ओपनली ऐसे अपने कॉन्टैक्ट डिटेल्स नहीं दे सकता हूँ। इस फॉर्म को भर लोगे तो मैं और मेरी टीम सेग्रीगेट कर पाएगी MBBS abroad के बच्चे कौन से हैं, ठीक है, उनको डायरेक्ट कर पाएगी, कोई चार्जेस वगैरह नहीं होंगे। और जैसा कि मैंने कहा, मैं कभी आपसे कोई पैसा नहीं लेता हूँ, तो मैं अभी भी कोई पैसा नहीं लूँगा। देखो, मेरा एट the end कोई बेनिफिट नहीं होगा, ठीक है, पर मैं नहीं चाहता कि आपके पेरेंट्स का हार्ड अर्नड मनी वेस्ट हो जाए। यार बहुत मुश्किल से पेरेंट्स सब कुछ सब कुछ मतलब निचोड़ के, सब कुछ बचा बचा के चाहते हैं कि मेरा बच्चा डॉक्टर बने, और फिर कोई एजेंट वो पैसा ले ले और आपका भविष्य के साथ खेले, जिसको कोई आइडिया नहीं है कि मेडिकल करियर कैसे होता है, मेडिकल लाइफ कैसी होती है, जिसको कोई आइडिया नहीं है what is like being a doctor. अगर वो आपका फाइनेंशियल लॉस कराए, वो आपके भविष्य के साथ खेले, वो मैं नहीं सह सकता, ठीक है। मेरे साथ फ्रॉड हुआ है, I know, I know कैसा फील होता है। I I don't want you to face what I faced.
NEET 2024 आ रहा है, ठीक है, मैं तुम्हें पढ़ाता हूँ, मैं तुम्हें समझाता हूँ, तो मैं अभी भी समझाऊंगा। मेरे शब्द कभी कभार तुम्हें हार्ड लगते होंगे, हार्श लगते होंगे, लेकिन सच्चाई यही है, NEET के लिए अभी तीन महीने, NEET के लिए अच्छे से तैयारी करो, 600 प्लस का एम करके चलो। अगर NEET में अच्छा हो जाता है, इंडिया के अंदर कॉलेज मिल जाता है, तो उससे अच्छा कुछ नहीं है। अगर नहीं मिल पाता है, बाहर जाना पड़ता है, तब ये सब देखना। कभी भी कोई भी डिसीजन लो, कभी भी कोई भी थॉट प्रोसेस चालू करो, अपने पेरेंट्स को इन्वॉल्व ज़रूर रखना। लोकल एजेंट्स के पीछे मत जाना, फ्रॉड में मत फंसना, बहुत हार्ड अर्नड मनी होता है। गूगल फॉर्म वगैरह नीचे मिल जाएगा। I am happy to help. I hope this video helped. Thank you.